आज हम लोग जानेंगे कुछ ऐसे किचन के टिप्स और ट्रिक्स जिसे फालो करके आप अपने घर के इलेक्ट्रिक बिल कम कर सकते हैं और जब भी आप टिबिस स्टार्ट कर रहे हैं चालू कर रहे हैं तो क्या करें छलनी का इस्तेमालना जरूर करें इससे आप देखोंगे क किस्तके है कितना बड़ा फायदा होने वाला है तो चलिए जानते हैं कौन से हैवा टिप्स और ट्रिक्स सबसे पहले हैं सुम लोग जानेंगे दूर में पर लेका इसके लिए ना निकालते देर लिएक तरह किया करते हैं दिया wir了 कोई बेहारा सब पर तरह सबस्काई करें दो सब्सक्राइब करें लाच क्या लखें लोड़ते हैं कि व्यासरा को में इस दोल डाने को क्या करना है और जिए पान की देती है ऐस दो अगर तो नॉर्मली आप ऐसा धो रहे हैं तो नॉर्मली एगर आप ऐसा धो रह रहे हैं तो आप ऐसा थोगी है कि बहुत ही आए असानी शूड़ाइगे तो इस तरह से आप बकीट में डाल के उसके बाद में डाल सकते हैं या फिर नॉर्मली हम लोग जैसे कपड़े दोते हैं वैसे आप दो सकते हैं तो यह बहुत अच्छा तरीका है और अस्तिन के जो दाग है उसको निकालने का नेक्स हमारे टीप सेंट्रिक्स है पैरों को ले दर्ध होना ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम से तो करना है क्या है प्याज लेना है प्याज को जैसे हम लोग सैलड के लिए काटते हैं बिरकुर उसी तरह से काट लेना है गोल गोल या पिर आप अपनी आप से कोई भी कट जो है वह मार सकते हैं प्याज में तो मैं इस तरह से गोलगोल कट कर ली हूँ, इसके बाद में क्या करना है इनको पैर में रख लेना है, देखिए इस तरह से पैर में रखना है उसके बाद में मोजा पहनना है, मतल треб की पहले प्याज को रख दे उसके बाद में मोजा पहने और प्याज जो है वो अंधर ही रहना चीये और ऐसे रख कर मोजा पहने और सोए तो क्या होगी आपकी जो पैर की दर्द है बहुत ही जल्दी आहराम हो जाएकी बहुत सारे दर्द रहती है, पैर में जोडों में दर्द रहती है, या फिर पैर चड़ने लगता है, यह सब प्राब्लम का सॉलूशन यही है, कि आप प्याज को पहन कर सोए, तो यह बहुत अच्छा तरीका है, क्योंकि हम लोग बहुत सारे दवा खाना जाते हैं, मतलब टिप्स और ट्रिक्स है, छलनी और टीवी को लेकर, अक्सार हम लोग टीवी चालू करते हैं, टीवी देखते हैं, टीवी सुरू करने से पहले आप छलनी का इस्तमाल जरूर कर ले, मैं बताऊंगी कि करना क्या है, सबसे पहले क्या करना है, एक कपड़ा ले, साफ सुत्र क यह बहुत अच्छा तरीक हैं खाने को साफ करने का तो यह खाने का सोड़ा ले एक टेबले स्पून के करीब उसके बाद में इन्हें ना चलनी से चान ले चानना बहुत जरूरी है कि खाने के सोड़ा में भी कुछ ऐसे वो रह जाते हैं मतलब कि बड़े-बड़े जो फतर है वो रह सकते हैं हलका सा तो उससे हमारी टीवी जो है खराब हो सकती है तो छलनी जरूर ले तो छलनी की सायता से इन्हें क्या कर ले अच्छी तरह से चान ले उसके बाद में करना क्या है इसमें ही थोड़ा सा पानी चिड़कना है बहुत ज़्यादा पानी नहीं चिड़कन और जो एक्स्टर सोधा दीख रहा है मतलब है तो उने क्या कर額ल कर चिपका हैं अजलका से सोधा पानी में तो उन्हें क्या करें फोल्ड करके एक रुमाल को अच्छी तरह से मैंने रुमाल ली हूँ आपको भी कपड़ा ले सकते हैं उनकी सायतस से यह जो टीवी है उसको पोच ले इससे क्या होती है इसमें जो भी डस्ट रहेंगे या फिर रहता है ना बहुत असे दाग जैसे हो जाता है तो यह क्या हो पूरी अच्छी तरह से साफ हो जाएगी आप देख रहे हैं मैंने कितनी अच्छी तरह से साफ कर ली हूँ आराम से करें बहुत ज़्यादा प्रेशराइस ना लगाए मतलब की आराम सही क्योंकि हमारा काच है पूटने गडर रहता है तो इससे क्या करें आराम से देखिए इस तरह से साफ कर ले और उसके बाद में अच्छी तरह से और दूसरे कपड़े से पोच ले आप देखूंगे कि आपकी जो टीवी का स्क्रीन है वो काफी अच्छी तरह से मतलब की साफ हो गई इस तरह से आप अपने टीवी के स्क्रीन जो है उसको साफ कर सकते हैं बहुत देट्स हमारे टिप संद्रिक्स हम जब भी टीवी को ओन करते हैं उसके बाद में ओफ कर देते हैं तो खने देशिक और सूजाते हैं तो कभी पानी यो नी आने का डर तो उसे क्या होती है हमाले टीवी जो है वह खराब होने का chances रहता है और electric bill भी बहुत ज़ादा लगता है तो कहना है जब भी आप वह सो रहे हैं तो पहले remote से off कर दीजिए और इसको बाद में टीवी के बटन रहते हैं उससे off कर दीजिए तो इससे क्या होगी आपकी यह बहुत अच्छा तरीका है आप जब भी टीवी को बंद कर रहे हैं रहना है भी कहीं बहार जा रहे हैं तब भी आप क्या करें movements पी जो बटन आप कर दें इसलिवल का जो ही नेकर है लुकर हे लेकर है लिएब ब intuitively शोटें लाइटा ठीए तो जब ज़रुत है तो बड़ी वाली light को आउन कर दीजिए और जब कम ज़रुत है तो आप छोटी वाली light को जलाए किनकि बड़ी वाली light में ज़्यादा electricity लगती है और छोटी वाली light में electricity जो है वो कम लगती है तो आप ये उपाय कर सकते हैं घर में दो चीजे अगर दो चीज जरू रखने की जरुवदक नहीं, तो आप क्या कर सकते हैं? ज़्यादा सः ज्यादा दन में संनलाइट का यूज़ करें और रात में यूज़ करें लाइट नद जरूद flavor करें चालू करें और अगर ज़्यादा जरुरत नहीं है तो आप छोटी लाइट से भी काम चला सकते हैं इस तरह से छोटी छोटी उपाय करके आप इलेक्रिसिटी को बहुत ही ज्यादा कम कर सकते हैं और हम लोग क्या करते हैं जरुरत नहीं रहीती ना तब भी हम फैन अन करके तो आप छोटी छोटी उपाय करिए और अपने इलेक्रिसिटी को बहुत ही कम करिए धन्यवाद